Very good evening to all of you. सभी स्टूडेंट्स को नमस्कार। uh, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कोटा University के रिगार्डिंग कुछ न्यूज़ के ऊपर। और मैं आपको बता दूं कि मैंने University of Kota की साइट खोल रखी है और मैं रिजल्ट्स और रेवोल्यूशन वाले सेक्शन के ऊपर डिस्कस इस वीडियो में करूंगा। आप लोग uh, अपने जो सर्च का ऑप्शन आता है गूगल क्रोम पर या जो भी ब्राउज़र आप काम लेते हैं, uok dot A C dot in करोगे तो ये एग्ज़ाम एंड रिजल्ट वाला सेक्शन खुलेगा। इसको यदि आप क्लिक करोगे तो जो ऑप्शंस आ रहे हैं आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे। ज़्यादातर स्टूडेंट्स जो है इस चीज़ को बहुत आसानी से आइडेंटिफाई आप लोग कर पाएंगे। ये आप देखिए कि रिजल्ट सेक्शन और रिवोल्यूशन सेक्शन अपने काम के दो सेक्शन हैं अभी। और मैं पहले रिजल्ट सेक्शन के ऊपर डिस्कस करना चाहूँगा कि रिजल्ट कौन-कौन से आ चुके हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग इसी वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे और आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे कि 2022 के कौन-कौन से रिजल्ट आए हैं। मैं पहले बीए के रिजल्ट के ऊपर चर्चा करना चाहूँगा। मैंने एग्ज़ाम का यूजी का, तो यूजी में आप लोग देख पा रहे हैं कि ओनली जो है तीन रिजल्ट्स अभी डिक्लेयर किए हैं, वो थर्ड ईयर के हैं, बीए, बीएससी, बीकॉम के। बाकी रिजल्ट्स के ऊपर थोड़ी देर में चर्चा करूंगा कि वो कब तक आएंगे। आ, हम लोग पीजी का भी एक बार चेक कर लेते हैं कि पीजी का क्या सीन है। और पीजी में भी आप लोग देख पाओगे कि अभी जो पहले रिजल्ट आ रखे थे वही रिजल्ट है, कोई भी नया रिजल्ट जो है अभी आ, कोटा University ने रिसेंटली डिक्लेयर नहीं किया है। तो इसको लेकर के हम लोग थोड़ा सा और आगे यदि बढ़ना चाहें तो आ, मैं आखिर में चर्चा करूंगा कि इनके बाकी रिजल्ट्स कब तक आएंगे। मैं रिवोल्यूशन के पैनल की तरफ जाना चाहूँगा। यहाँ पर आ, हम लोग यदि थोड़ा सा बैक चलें तो जैसे ही हम लोग बैक जाएंगे इस पूरे प्रोसेस में University of Kota की ही इस साइट के माध्यम से यदि हम लोग बैक जाते हैं, ये थोड़ा सा मुझे दिक्कत आ रही है टेक्निकली, तो मैं दोबारा जब बैक जाऊंगा तो वहीं एग्ज़ाम वाले सेक्शन पे जाकर के और फिर मैं रिवोल्यूशन वाले पैनल पर जाना चाहूँगा। तो रिवोल्यूशन वाले पैनल पर जैसे ही हम लोग आए हैं तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि रिवोल्यूशन की जो क्लासेज हैं वो अभी भी बीकॉम और बीएससी ही शो हो रखा है। बाकी कुछ जो सेमेस्टर और एमए के जो पहले रिजल्ट आए थे वो तो ये अभी फॉर्म भरे जा रहे हैं रिवेल के। और आप इस पर देख पा रहे हो कि आप लोग जो है जैसे ही रिवेलेशन का फॉर्म भर देंगे तो आपको इस वाले एड्रेस पर, मैं एड्रेस आपको बता देता हूँ, ये जो एड्रेस है ना, ऑनलाइन भरे हुए आवेदन की जो हार्ड कॉपी है और बैंक चालान की दो प्रतियां, यानी जो आपका चालान है जो ई मित्र से मिलेगा और मूल अंक तालिका की लिखी हुई है, लेकिन जेरोक्स चल जाएगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जेरोक्स इसलिए चल जाएगी क्योंकि फ़िलहाल जो है और कोई ऑप्शन यहाँ पर है नहीं, अभी कोटा University ने मार्कशीट भेजी नहीं है, तो जेरोक्स जो है आप लोगों की चल जाएगी। जेरोक्स को लेकर के कोई इशू जो है नहीं है।
अब बाकी सब्जेक्ट के, बाकी क्लासेज के रिवेल के फॉर्म कब आएंगे, इसको लेकर के हम लोग थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं और थोड़ा सा रिजल्ट सेक्शन को लेकर के डिस्कस कर लेते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि जो रिमेनिंग रिजल्ट्स हैं वो मेरे सामने अगले दो दिनों में आ जाएंगे। रिमेनिंग रिजल्ट यानी जो सेकंड ईयर और फर्स्ट ईयर ख़ास तौर पे, सेकंड ईयर और सॉरी सेकंड ईयर दोनों, सेकंड ईयर बीकॉम और सेकंड ईयर बीएससी, इनके रिजल्ट अगले दो दिनों में जारी होने की संभावना है। और फर्स्ट ईयर के रिजल्ट शायद दशहरे के आसपास आएँ। और बीए यदि फर्स्ट ईयर की हम लोग बात करें तो संभवतः बीए फर्स्ट ईयर का रिजल्ट जो है लेट आएगा और इसमें अभी टाइम लगने की संभावना है बीए फर्स्ट ईयर के रिजल्ट में। तो इसको लेकर के अभी बहुत ज़्यादा परेशान आप लोग नहीं हो। यदि हम लोग और थोड़ा सा इसी वीडियो में आगे बढ़े तो रिवेल के प्रक्रिया के बारे में बताऊं तो मैं अगले तीन चार दिनों में बीए के भी रिवेलेशन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी बेटा। एमए के रिजल्ट भी जो है दस, दशहरे के आसपास जो है आने की संभावना है, ख़ासतौर पे पाँच छः सात तारीख तक। तो आप लोग चैनल के साथ बने रहें, छोटा वीडियो है ये, और अपने साथियों के साथ शेयर ज़रूर करें और आप लोग खुद ही जैसे मैंने चेक किया है इस तरीके से चेक करते रहें। Thank you so much.